Hello students, Pankaj sir lecture के एक नए लेक्चर में आपका फिर से स्वागत है। आज जिस स्लाइड में हम देखने जा रहे हैं सारे IMPORTANT DRUG OF CHOICE. So we'll discuss all the important drug of choice which are asked frequently in examination. Okay, so सबसे पहली जो ड्रग है वो हम देखते हैं drug of choice of cholera. Cholera की ड्रग ऑफ चॉइस काफ़ी बार पूछी गई है, याद रखिएगा टेट्रासाइक्लिन। और टेट्रासाइक्लिन से एक और प्रश्न बनता है कि टेट्रासाइक्लिन को आप, आपको स्ट्रॉ के थ्रू देना होता है क्योंकि ये स्टेन करता है टीथ को। दो नाम याद रखिएगा जो टीथ को स्टेन कर सकते हैं, एक है आयरन और एक है टेट्रासाइक्लिन। इसीलिए मॉस्बी में ये प्रश्न बनता है कि जब भी ये दो दें, जब भी आयरन और टेट्रासाइक्लिन दें, क्या करें, स्ट्रॉ का यूज़ करें। और याद रखिएगा कोलेरा की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, टेट्रासाइक्लिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर drug of choice of cholera in pregnancy पूछा जाए, प्रेगनेंसी में क्या हो जाएगी कोलेरा की ड्रग ऑफ चॉइस, तो उत्तर जाएगा फुराजोलिडोन, फुराजोलिडोन। ठीक है, तो नॉर्मली कोलेरा की drug of choice tetracycline, pregnancy में फुराजोलिडोन। नेक्स्ट है drug of choice in asthma. Asthma बहुत इंपॉर्टेंट है, अस्थमा में हम देते हैं सालब्यूटामॉल। ओके, सालब्यूटामॉल। एक प्रश्न और आता है कि आप पहले कॉर्टिकोस्टेरॉइड देंगे अस्थमा में या फिर आप पहले ब्रोंकोडाइलेटर देंगे। ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, अस्थमा में आप पहले कॉर्टिकोस्टेरॉइड देंगे या फिर ब्रोंकोडाइलेटर देंगे। मुझे बताइएगा कमेंट्स करके कि ब्रोंकोडाइलेटर पहले देते हैं या कॉर्टिकोस्टेरॉइड पहले देते हैं। अभी फिलहाल हम देखते हैं कि अस्थमा में सालब्यूटामॉल दिया जाता है drug of choice. Next is drug of choice of BPH, benign prostate hyperplasia की ड्रग ऑफ चॉइस होती है प्राजोसिन। अपने आप में इंपॉर्टेंट है, है ना। कोलेरा अपने आप में इंपॉर्टेंट है। Drug of choice of BPH prazosin. Next is drug of choice of anaphylactic shock, very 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 important. ये हर साल दिल्ली एम्स पूछता है कि एनाफाइलेटिक शॉक अगर हो जाती है तो उसकी ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, आंसर जाता है एड्रीनलिन। बहुत बार बच्चे ये क्वेश्चन आया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है drug of epilepsy in pregnancy. अगर प्रेगनेंसी में एपिलेप्सी है तो उसकी ड्रग ऑफ चॉइस क्या होगा, फिनोबार्बिटोन। अपने आप में प्रोबेबल क्वेश्चन है, इस साल पूछा जा सकता है कि अगर महिला को एपिलेप्सी है प्रेगनेंसी में तो ड्रग ऑफ चॉइस क्या होगी, phenobarbitone. Next is drug of choice of OCD, very very important from psychiatry point of view. एक ही ड्रग ऑफ चॉइस ज़्यादातर पूछा जाता है, ओसी की ड्रग, ओसीडी की drug of choice, and the answer goes fluoxetine. SSRIs देते हैं बच्चे, एस एस आर आईज देते हैं फ्लॉक्सेटिन। तो drug of choice of O C D fluoxetine. बच्चे एक और प्रश्न ओसीडी से वो पूछता है कि ओसीडी में कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर का डिसरेगुलेशन हो जाता है, आंसर जाएगा सेरोटोनिन। याद रखना आजकल ये क्वेश्चन कई एग्जाम से पूछा जा रहा है, क्योंकि डिप्रेशन मीनिया का सबको याद रहता है, ओसीडी का कोई कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर इन्वॉल्व होता है ये याद नहीं रखते हैं। तो प्लीज़ याद रखिएगा ओसीडी में जो न्यूरोट्रांसमीटर इन्वॉल्व होता है वो है सेरोटोनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Alcohol poisoning, very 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 important. Alcohol poisoning के केस में क्या दिया जाता है? फोमिपिजोल। फोमिपिजोल दिया जाता है अल्कोहल पॉइजनिंग के केस में। ये आपसे साइकेट्री में जो एडिक्शन ट्रीटमेंट यूनिट होती है, जो चैप्टर होता है, वहाँ से ये प्रश्न इंपॉर्टेंट बनता है। Drug of alcohol poisoning fomepizole. Next है, दो ड्रग ऑफ चॉइस हमेशा याद रखिएगा, कभी मत भूलिएगा, methicillin resistant स्टेलोफाइ स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, एम आर एस ए की ड्रग ऑफ चॉइस होती है वेनकोमाइसिन बच्चे। और जब वेनकोमाइसिन से भी रेसिस्टेंट हो जाता है, वेनकोमाइसिन रेसिस्टेंट स्ट्रेप्टोकोकस ऑरियस, तो हम देते हैं लिंजोलिड। दो चीज़ें काफ़ी बार पूछी गई हैं, एम आर एस ए की ड्रग ऑफ चॉइस है वेनकोमाइसिन और drug of choice of V R S A linezolid. Vancomycin से एक और बात याद रखिएगा बच्चे, वेनकोमाइसिन कराती है, इसका एक साइड इफेक्ट होता है रेडमैन सिंड्रोम। याद रखने वाली बात है, रेडमैन सिंड्रोम किससे होता है? उत्तर जाएगा, उत्तर जाएगा vancomycin. Okay, next, next is drug of choice of kala azar. बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, काला आजार की ड्रग ऑफ चॉइस काफी बार पूछी गई है। उत्तर जाता है एम्फोटेरिसिन बी। एम्फोटेरिसिन बी से भी तीन चार बातें आपको याद होनी चाहिए। काला आजार के ड्रग ऑफ चॉइस आपको पता होना चाहिए एम्फोटेरिसिन बी है। उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि एम्फोटेरिसिन बी नेफ्रोटॉक्सिक होती है, बहुत ज़्यादा बच्चे, बहुत ज़्यादा किडनी को अफेक्ट करती है। इसीलिए जब भी किसी व्यक्ति को एम्फोटेरिसिन बी दो, उसके बाद उसका के एफ टी का सैंपल भिजवाओ। मॉस्बी के क्वेश्चन है, डायरेक्टली पूछे जाते हैं। एम्फोटेरिसिन बी नेफ्रोटॉक्सिक होता है, एम्फोटेरिसिन की बी देने के बाद के एफ टी का सैंपल भिजवाइए। काला आजार की ड्रग ऑफ चॉइस एम्फोटेरिसिन होती है और एम्फोटेरिसिन हिस्टोप्लाज्मोसिस में भी दी जाती है, हिस्टोप्लाज्मोसिस में भी एम्फोटेरिसिन बी दी जाती है। और एम्फोटेरिसिन बी आपको याद होगा म्यूकोरमाइकोसिस, ब्लैक फंगस में भी दी जाती थी। तो ये सारे क्वेश्चन हैं जो आपको याद रखने हैं, ये सारे वन लाइनर्स हैं जो आपको दूसरों से अलग बनाते हैं। एक क्वेश्चन से दस क्वेश्चन बनाने की क्षमता जिस दिन आप लोगों के अंदर आ गई, उस दिन आप अपने आप को पाएंगे कि NORCET में अमंग the toppers आप रहेंगे। ठीक है, तो एम्फोटेरिसिन भी म्यूकोरमाइकोसिस की या फिर ब्लैक फंगस की ड्रग ऑफ चॉइस है, हिस्टोप्लाज्मोसिस में दी जाती है, काला आजार में दी जाती है, नेफ्रोटॉक्सिक होती है और उसके देने पे केएफटी चेक करते हैं, याद रखिएगा। Next is drug of choice of acute migraine. आजकल ये क्वेश्चन भी बहुत आप पूछा जा रहा है, एक्यूट माइग्रेन की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है? आंसर जाता है सुमेट्रिप्टेन। सुमेट्रिप्टेन एक्यूट माइग्रेन की ड्रग ऑफ चॉइस है। नेक्स्ट है एक्यूट हाइपरकैलेमिया। अगर किसी व्यक्ति में हाइपरकैलेमिया देखने को मिल रहा है तो उसकी ड्रग ऑफ चॉइस है कैल्शियम ग्लूकोनेट। अपने आप में इंपॉर्टेंट है कैल्शियम ग्लूकोनेट किसकी drug of choice? Hyperkalaemia. Next is malignant hypertension, very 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 important. Malignant hypertension की ड्रग ऑफ चॉइस होती है सोडियम नाइट्रोफ्रूसाइड। मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन की drug of choice sodium nitroprusside. Next is hypertension in pregnancy. Pregnancy में हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन इन प्रेगनेंसी में कौन सी ड्रग दी जाती है? लेबिटालॉल। हाइपरटेंशन इन प्रेगनेंसी में लेबिटालॉल। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन बच्चे गायनी में पूछा जाता है बहुत बार कि प्रेगनेंसी में हाइपरटेंशन है तो कौन सी ड्रग दोगे। प्री एक्लेम्पसिया में क्या है बच्चे? प्री एक्लेम्पसिया में मैग्नीशियम सल्फेट होती है, M G S O four. Pre eclampsia की कंडीशन में मैग्नीशियम सल्फेट। ओके, नेक्स्ट है drug of choice of malaria. Malaria की ड्रग ऑफ चॉइस क्या होती है बच्चे? क्लोरोक्विनिन। याद रखिएगा मलेरिया की ड्रग क्लोरोक्विनिन होती है, लेकिन सीवियर मलेरिया में इसको यूज नहीं करते। अगर मैंने आगे ये पॉइंट लिखा हो तो मैं आपको दिखाऊंगा कि सीवियर मलेरिया में हम आर्टिसुनेट यूज करते हैं। ये देखिए बच्चों, सीवियर मलेरिया का अगर वो पूछे कि ड्रग कौन सी यूज की जाती है सीवियर मलेरिया में, तो आंसर जाता है आर्टिसुनेट। जबकि अगर वो पूछे कि drug of choice of malaria क्या है तो आंसर जाता है क्लोरोक्विनिन। एक और बात यहाँ पर याद रखने लायक है बच्चे कि जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसमें हम नहीं देते हैं प्राइमाक्विनिन। प्राइमाक्विनिन नहीं देते हैं प्रेग्नेंट लेडी में। अपने आप में बहुत बड़ा क्वेश्चन है एंटी मलेरियल ड्रग से। और एंटी मलेरियल ड्रग को हमेशा ग्लूकोज के साथ दिया जाता है क्योंकि यह व्यक्ति में ग्लूकोज का लेवल कम कर सकती है, इसीलिए एंटी मलेरियल ड्रग को हमेशा ग्लूकोज के साथ दो। मलेरिया की ड्रग ऑफ चॉइस क्लोरोक्विनिन है। प्राइमाक्विनिन एक जो एंटी मलेरियल ड्रग है उसको प्रेगनेंसी में नहीं देते हैं। और, अ, जो मैंने नीचे पॉइंट बताया कि सीवियर मलेरिया में आर्टिसुनेट यूज करते हैं। नेक्स्ट है drug of choice of syphilis. Syphilis की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है बच्चों? बहुत बड़ा प्रश्न है। सिफिलिस की ड्रग ऑफ चॉइस आंसर जाता है पेनिसिलिन। अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। सिफिलिस की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है? पेनिसिलिन। और सिफिलिस के लिए कौन सा डायग्नोस्टिक टेस्ट आप करते हो बच्चे? वी डी आर एल। अपने आप में सबसे बड़ा प्रश्न है। सिफिलिस के लिए डायग्नोस्टिक टेस्ट वी डी आर एल होता है और ड्रग ऑफ चॉइस होती है पेनिसिलिन।
दोनों के दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है enuresis, drug of choice of enuresis. तो बच्चे एन्यूरिसिस के ड्रग ऑफ चॉइस होती है डेस्मोप्रेसिन या फिर इमीप्रामाइन। इमीप्रामाइन भी बोला जाता है बच्चे, इमीप्रामाइन या डेस्मोप्रेसिन दोनों ही ऑप्शन में हो सकते हैं। और बच्चे अगर आपसे क्लास पूछे कौन सी क्लास ऑफ ड्रग होती है ये, तो ये होती है T C A, tricyclic anti depressant. तो ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट को हम यूज करते हैं as a drug of choice of enuresis, जिसका एग्जाम्पल है इमीप्रामाइन या फिर डेस्मोप्रेसिन। नेक्स्ट है drug of choice of cardiogenic shock. Cardiogenic shock का बहुत बार पूछा हुआ है, डोपामिन या लिखा होगा डोब्यूटामिन, दोनों के दोनों होते हैं बच्चे, या तो डोपामिन लिखा होगा या डोब्यूटामिन लिखा होगा, ऑप्शन कर दीजिएगा टिक अगर ये आपको दिखता है। नेक्स्ट है drug of choice of heart failure, बहुत बार पूछा हुआ है हार्ट फेलियर के ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, डिजॉक्सिन। ये तो पिछले दिल्ली एम्स के एग्जामिनेशन में कई बार ये question, drug of choice of cardiogenic shock, enuresis and heart failure, तीनों के तीनों इतनी बार रिपीट होती हैं, तो आप प्लीज ध्यान रखिएगा। हार्ट फेलियर का ड्रग ऑफ चॉइस क्या होता है, डिजॉक्सिन। और मार्कर अगर पूछे हार्ट फेलियर का तो होता है beta natriuretic peptide B N P. Marker of heart failure क्या होता है, बी एन पी। और drug of choice of heart failure digoxin. Next है drug of choice of postpartum haemorrhage. Postpartum haemorrhage में ड्रग ऑफ चॉइस होती है कार्बोप्रोस्ट, अपने आप में इंपॉर्टेंट है गायनी से। Drug of choice of PPH carboprost. Next है drug of choice of preterm labour. तो प्रीटर्म लेबर की ड्रग ऑफ चॉइस क्या होती है बच्चे, nifedipine. Very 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 important question, कहीं ना कहीं आने वाले एग्जाम्स में पूछा जाएगा कि प्रीटर्म लेबर के लिए कौन सी ड्रग देते हैं, निफिडिपिन। निफिडिपिन क्या है बच्चे, एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर डिपिन, ओके। तो ये याद रखिएगा, प्रीटर्म लेबर की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, निफिडिपिन। नेक्स्ट है एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग कौन सी देते हैं ट्रीटमेंट, एटीटी जो प्रेगनेंसी में दी जाती है, उत्तर जाएगा रिफेम्पिसिन। प्रेगनेंसी में कौन सी एटीटी दी जाती है, उत्तर जाएगा रिफेम्पिसिन। अगला है एन ओव्यूलेशन। बच्चे अगर किसी भी फीमेल में ओव्यूलेशन नहीं हो रहा हो और हमें ओव्यूलेशन को इंड्यूस करवाना हो तो बच्चे कौन सी ड्रग दी जाती है, आंसर है क्लोमिफेन सिट्रेट। याद रखिएगा एन ओव्यूलेशन या फिर ओव्यूलेशन नहीं हो रहा है और उस महिला में ओव्यूलेशन हमें करवाना है, उसके लिए जो ड्रग यूज करी जाती है वह होता है clomiphene citrate. Next is myasthenia gravis. Myasthenia gravis, तो माइस्थीनिया ग्रेविस में हम जो ड्रग यूज करते हैं वो होता है नियोस्टिग्मिन। माइस्थीनिया ग्रेविस में जो ड्रग यूज करते हैं नियोस्टिग्मिन, अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, माइस्थीनिया ग्रेविस में नियोस्टिग्मिन। नेक्स्ट है to prevent vertical transmission of AIDS, AIDS के वर्टिकल ट्रांसमिशन को रोकने के लिए, यानी कि माँ से बच्चे में एड्स ना
आए वर्टिकल ट्रांसमिशन को रोकने के लिए किस ड्रग का यूज किया जाता है? आंसर जाएगा nevirapine. Very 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 important, ये क्वेश्चन पिछले एग्जामिनेशंस में पूछा गया है बच्चों की वर्टिकल ट्रांसमिशन को रोकने के लिए एचआईवी के कौन सी ड्रग यूज करी जाती है? आंसर जाएगा नेविरापिन। नेक्स्ट है हर्पीज में क्या यूज करते हैं? असाइलोवीर। याद रखिएगा हर्पीज में acyclovir H one N one, H one N one यानी स्वाइन फ्लू में हम कौन सी ड्रग यूज करते हैं? आंसर जाता है ओसेल्टामावीर। स्वाइन फ्लू में कौन सी ड्रग यूज करी जाती है? Oseltamivir. Next is atonic seizure. Atonic seizure, atonic seizure का भी काफ़ी बार पूछा गया और H one N one oseltamivir याद रखिएगा। नेक्स्ट है एटॉनिक सीजर। तो एटॉनिक सीजर में जो हम ड्रग यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं सोडियम वालपोरेट। एटॉनिक सीजर में क्या यूज़ करते हैं? सोडियम वालपोरेट, अपने आप में पूछा जाता है। Next is drug of choice of breast cancer. Breast cancer की ड्रग ऑफ चॉइस क्या होती है बच्चों? टोमेक्सीफेन सिट्रेट। बहुत बार पूछा गया है पिछले एग्जाम्स में। Drug of choice of breast cancer क्या होता है? Tamoxifen citrate. Next is drug of choice of ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy drug of choice क्या होती है? मेथोट्रेक्सेट। एक्टोपिक प्रेगनेंसी की ड्रग ऑफ चॉइस मेथोट्रेक्सेट। और जब भी बच्चे किसी भी व्यक्ति को मेथोट्रेक्सेट देते हैं उसके साथ फॉलिक एसिड जरूर देते हैं, क्योंकि मेथोट्रेक्सेट फॉलिक एसिड एंटागोनिस्ट होता है। ये क्वेश्चन मौसमी में कई बार आपसे पूछेगा कि मेथोट्रेक्सेट अगर किसी व्यक्ति को चल रही है तो उसके साथ कौन सी ड्रग देंगे? आंसर जाएगा फॉलिक एसिड, क्योंकि यह फॉलिक एसिड के एब्जॉर्प्शन को रोक देता है फूड के साथ। तो drug of choice of ectopic pregnancy अगर पूछे तो मेथोट्रेक्सेट। और बच्चे एक्टोपिक प्रेगनेंसी का रिस्क किसके साथ बढ़ जाता है? इंट्रा यूट्राइन डिवाइस। याद रखिएगा कभी भी किसी महिला को अगर इंट्रा यूट्राइन डिवाइस चल रहा है या इंसर्ट किया जा रहा है तो उस महिला में एक्टोपिक प्रेगनेंसी का रिस्क बढ़ जाएगा। नेक्स्ट आता है हिपैटिक एन्सेफेलोपैथी। हिपैटिक एन्सेफेलोपैथी में जो ड्रग दी जाती है उसका नाम है लैक्टुलोज। लैक्टुलोज ड्रग दी जाएगी हिपैटिक एन्सेफेलोपैथी में। Next is plague. Plague के केस में जो ड्रग दी जाती है वो है स्ट्रेप्टोमाइसिन। नेक्स्ट है ट्रैकोमा। बच्चे ट्रैकोमा में सेफ स्ट्रेटजी यूज करी जाती है। आप सेफ का फुल फॉर्म देख लीजिएगा, सेफ स्ट्रेटजी यूज करी जाती है ट्रैकोमा में। कई बार पूछा जाता है कि सेफ स्ट्रेटजी किस में यूज करी जाती है, आंसर जाता है ट्रैकोमा। तो ट्रैकोमा के जो सेफ स्ट्रेटजी यूज करी जाती है बच्चे, उसमें एस मतलब होता है surgery, S for surgery, A for antibiotic, A for antibiotics, F for facial cleanness, facial cleanliness, और E for environmental improvement, environmental, environmental improvement. तो बच्चे ये चार याद रखिएगा, कई बार पिछले एग्जाम्स में पूछा है कि सेफ स्ट्रेटजी किसके लिए यूज करते हैं, ट्रैकोमा के लिए, और उसमें क्या-क्या आता है, surgery, antibiotics, facial cleanness and environmental improvement. Okay, so this is all about trachoma. तो ट्रैकोमा की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, एजिथ्रोमाइसिन, याद रखिएगा ट्रैकोमा की drug of choice azithromycin. Next है एस आई ए डी एच की drug of choice demeclocycline, S I A D H की drug of choice demeclocycline. Next point मैं आपको बता चुका हूं, सीवियर मलेरिया में हम क्या यूज करते हैं, आर्टिसुनेट। सीवियर मलेरिया में यूज करेंगे आर्टिसुनेट। नेक्स्ट है हाइपर प्रोलैक्टिनीमिया। हाइपर प्रोलैक्टिनीमिया में हम यूज करते हैं bromocriptine, very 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 important. Hyperprolactinemia में किसका यूज करेंगे, ब्रोमोक्रिप्टिन। नेक्स्ट है trigeminal neuralgia. Trigeminal neuralgia very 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 important बच्चे। ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया में किस ड्रग का यूज किया जाता है, कार्बामाजेपाइन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कार्बामाजेपाइन किस में यूज किया जाएगा, ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया के केस में। ओके, नेक्स्ट है स्टेटस एपिलेप्टिकस, ये पूछा जाता है स्टेटस एपिलेप्टिकस के केस में कौन सी ड्रग ऑफ चॉइस होगी, लोराजिपाम। एक्यूट मेनिया में हेलोपेरिडोल। एक्यूट मेनिया, हालांकि मूड स्टेबलाइजर में आपसे पूछा जाएगा मेनिया, सिर्फ मेनिया पूछा जाएगा कि मेनिया की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, तो आप बताएंगे लिथियम। लेकिन एक्यूट मेनिया जब होता है बच्चे उस समय पे एंटीसाइकोटिक्स हम यूज करते हैं। ओके, सो मेनिया की ड्रग ऑफ चॉइस लिथियम, लेकिन जब एक्यूट मेनिया में पेशेंट आता है तो उस समय पे हम एंटीसाइकोटिक्स यूज करते हैं rather than lithium, because lithium को वर्क करने में वन टू टू वीक्स का टाइम लग जाता है। नेक्स्ट is angina. Angina का जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो है nitroglycerin, very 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 important, ये तो कई बार पूछा गया है एंजाइना के लिए नाइट्रोग्लिसरीन। नेक्स्ट है वेंट्रिकुलर फ्लटर, अपने आप में इंपॉर्टेंट है बच्चे, डिसरिथमिया से ड्रग ऑफ चॉइस बहुत बार पूछता है। तो अगर वेंट्रिकुलर का फ्लटर, वेंट्रिकुलर का फ्लटर हो रहा है तो ड्रग ऑफ चॉइस जाएगी लिग्नोकेन। वेंट्रिकुलर फ्लटर के केस में drug of choice lignocaine. Next है पोस्ट ऑफ ब्लीडिंग, अगर ऑपरेशन के बाद ब्लीडिंग होती है तो उसका ड्रग ऑफ चॉइस है ट्रेनेक्सा, ये तो आप लोगों को पता होगा, हॉस्पिटल सेटिंग में यूज किया जाता है। पोस्ट ऑफ ब्लीडिंग के साथ ट्रेनेक्सा दी जाती है। नेक्स्ट है ब्रेडिकार्डिया, अगर किसी को ब्रेडिकार्डिया हो रहा हो तो हम देते हैं एट्रोपिन, ठीक है। और बच्चे एट्रोपिन किस में देते थे, ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग में, याद रखना बहुत बड़ा प्रश्न है ये।
ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग में हम क्या देते हैं? एट्रोपिन। ओ से ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग, ओ से एट्रोपिन, याद रखिएगा ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग में एट्रोपिन। नेक्स्ट है मोशन सिकनेस में क्या देंगे बच्चे? मोशन सिकनेस में ड्रग ऑफ चॉइस होती है हायोसिन, याद रखना काफी बुक्स में क्वेश्चन पूछा हुआ है। मोशन सिकनेस में कौन सी drug of choice? Hyoscine. Gout की ड्रग ऑफ चॉइस बच्चे एल्यूप्रिनॉल, पूछा गया है पहले भी। गाउट में कौन सी ड्रग देंगे? एल्यूप्रिनॉल। नेक्स्ट है drug of choice of rheumatic fever, very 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 important. Rheumatic fever में ड्रग ऑफ चॉइस क्या जाती है बच्चे? पेनिसिलिन, अपने आप में इंपॉर्टेंट है। रूमेटिक फीवर की drug of choice penicillin. Next है एट्रोपिन, तो बच्चे एट्रोपिन पॉइजनिंग के केस में हम क्या देते हैं? Physostigmine, very very important. Organophosphate poisoning के लिए एट्रोपिन देते हैं और एट्रोपिन पॉइजनिंग के लिए देते हैं फाइजोस्टिग्मिन। ये तीन चीजें याद रखिएगा, काफी बार एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। सो एट्रोपिन पॉइजनिंग के लिए हम क्या देंगे? Physostigmine. Cyanide poisoning, cyanide poisoning में बच्चे दिया जाता है एमाइल नाइट्रेट, एमाइल नाइट्रेट दिया जाता है साइनाइड पॉइजनिंग के केस में। नेक्स्ट है आयरन पॉइजनिंग, ये काफी बार पूछा गया है, बहुत बार पूछा हुआ है। आयरन पॉइजनिंग के केस में हम क्या देंगे? डीफोरेक्सामाइन, ये पूछा हुआ है काफी बार, आयरन पॉइजनिंग में deferoxamine. Next is cheese reaction, तो चीज रिएक्शन में हम देते हैं phentolamine, very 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 important. Cheese reaction में phentolamine. Pain of MI, MI के पेन के लिए हम देते हैं मॉर्फिन, ठीक है। नेक्स्ट है drug of choice of leprosy, बच्चे ये काफी इंपॉर्टेंट है कम्युनिटी में, तो ये क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है कि लेप्रोसी की ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, उत्तर जाएगा डेप्सोन। लेप्रोसी की drug of choice dapsone. Next है drug of choice for accidental exposure of HIV to health care worker. अगर हेल्थ केयर वर्कर को एक्सीडेंटल एक्सपोजर हो जाए एचआईवी का, उस केस में अपने हेल्थ केयर वर्कर को कौन-कौन सी ड्रग दी जाएगी, उत्तर जाएगा जूडोविडिन प्लस लेमिवुडिन। दो ड्रग का नाम याद रखिएगा, zidovudine plus lamivudine, drug of choice of accidental exposure of HIV to health care worker. Next है मल्टीपल माइलोमा, तो मल्टीपल माइलोमा की ड्रग ऑफ चॉइस होती है मेल्फेलन, याद रखिएगा मल्टीपल माइलोमा कभी कभी वो आपसे पूछ सकता है मेल्फेलन। नेक्स्ट है delirium tremens, psychiatry point of view से इंपॉर्टेंट है। डिलीरियम ट्रीमर्स की जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है वो होती है diazepam, very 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 important, delirium tremens diazepam. Next है एमीबिक डिसेंट्री की ड्रग ऑफ चॉइस होती है मेट्रानिडाजोल, ये तो पूछा जाता है बच्चों। एमीबिक डिसेंट्री की ड्रग ऑफ चॉइस क्या मिलेगी आपको? मेट्रोनिडाजोल। नेक्स्ट है स्कैबीज, स्कैबीज की जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो है परमेथ्रिन।
ये भी पूछा जाता है। स्कैबीज की ड्रग ऑफ चॉइस पहले भी पूछी गई है काफ़ी बार। क्या यूज़ करते हैं हम स्कैबीज में? परमेथ्रिन। और लास्ट है बच्चे, निमोनिया के केस में क्या यूज़ करते हैं? तो निमोनिया के केस में हम ड्रग यूज़ करते हैं कोट्रीमोजाजोल। कोट्रीमोजाजोल यूज़ करेंगे निमोनिया में। तो ये सारे के सारे ड्रग ऑफ चॉइस बच्चे आपको टिप्स में याद होना चाहिए। अगर आपको उभर के आना है, सबसे बेस्ट बनना है, अगर आपको टॉपर बनना है, तो हर एक जो आपको ड्रग ऑफ चॉइस है वो याद होनी चाहिए। और बच्चे अगर आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा है, मुझे याद नहीं हो पाएंगी, तो आप क्या करिए, आप अभी से लेके NORCET तक छः महीने बचे हुए हैं, छः महीने में आप क्या करिए, इन छः महीनों में रोज़ सुबह उठ के, रोज़ सुबह उठ के आप PREPARATION करेंगे। ओके, रोज़ सुबह उठेंगे और इन पॉइंट्स को रिवाइज करेंगे। तो रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे। रोज़ सुबह उठ के अगर आप ड्रग ऑफ चॉइस सारी रिवाइज करो, सारे एंटीडोट्स रिवाइज करो, सारे साइन एंड सिम्टम रिवाइज करो, सारे स्टूल एंड, अ, कौन से डिजीज कंडीशन में कैसा स्टूल मिलता है वो रिवाइज करो। और भी मैं सारे लेक्चर्स देता रहूँगा। अगर बच्चे आप नोट डाउन करके रोज़ मॉर्निंग में पढ़ने से पहले, कोचिंग जाने से पहले, कॉलेज जाने से पहले इनको रिवाइज करोगे तो छः महीने के बाद आपको कोई हरा पाए इसकी गारंटी मैं लेता हूं कि आपको कोई नहीं हरा पाएगा। ठीक है, इसकी गारंटी कमी है कि कोई आपको हरा पाए, कोई नहीं आपको हरा पाएगा, क्योंकि ऑन टिप्स आपको ये चीज़ें याद होंगी। ठीक है, तो आपको लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं प्लीज़ कमेंट्स में बताते रहिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लेके आपके सामने फिर से आऊँगा। तब तक के लिए thank you, thank you for watching and please share and like the video. Okay, thank you.